हेलो बच्चों, मैं प्रिया राठौर आपके लिए आज लेकर आ गई हूँ अपना जो चैप्टर चल रहा है और एंडिंग की तरफ है, ठीक है। ये तो आपको पता चल गया होगा कि कहाँ पहुँच गए हैं हम। चैप्टर बहुत लंबा ज़रूर था लेकिन इजी था, तो आपको दिक्कतें नहीं आ रही होगी समझने में। चलिए शुरू करते हैं। आज का जो लेक्चर है वो लेक्चर नंबर थर्टीन है और क्या-क्या चीज़ें हमें पढ़नी थी ये तो हम देख ही चुके हैं। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो पारितंत्र यानी कार्बन चक्र के बारे में पढ़ेंगे और काफी कुछ और इससे जुड़ी हुई चीजें। अब हमने चक्र के बारे में पढ़ा था जिनको जैव रासायनिक चक्र भी कहते हैं। क्या होते हैं ये चक्र? तो हमने कहा था कि पृथ्वी पर हर चीज जो है वो क्या होती रहती है, हर चीज इन द सेंस जो प्राकृतिक संसाधन है वो रिसाइकल होते रहते हैं, यानी कि पुनः निर्माण होता रहता है उनका। उसमें हमने नाइट्रोजन चक्र पढ़ा, ठीक है, जल चक्र पढ़ा। तो अब बारी है कार्बन चक्र पढ़ने की। कार्बन हमारी बॉडी के अंदर बहुत ज्यादा है, यानी कि अगर हम लिविंग थिंग की बात करें तो लिविंग थिंग में सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा अगर हम बात करें, ऑक्सीजन को छोड़ दें तो उसके बाद अगर हम बात करें तो हमें कार्बन बहुत जरूरी है। और हमारी जितनी भी चीजें आप जो लोअर क्लासेस में पढ़ते हैं ना, प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, इन सब का निर्माण कार्बन से होता है, सबका। चलिए, कार्बन को जीवन का आधार माना जाता है। अभी जस्ट मैंने कहा कि जीवन जो है आपके जितनी भी सेल्स हैं, जितने भी आप, मतलब अगर आपने सेल पढ़ी है, ऑब्वियसली पढ़ी है नाइन्थ के अंदर, सेल्स में हमने जो पढ़ा कि ये डीएनए है, ये आरएनए है, है ना, ये रसायन है इसके अंदर, ये जितने भी रसायन होते हैं इन सब में कार्बन के बिना अधूरे हैं। बहुत कम ऐसे रसायन हैं जिनमें कार्बन न हो। और उसमें भी मैं आपको बताती हूँ, देखो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का तो बहुत ज्यादा काम है हर चीज को बनने में, और उसमें भी सबसे ज्यादा कार्बन और हाइड्रोजन, ठीक है। यह जीव द्रव्य के सर्वाधिक महत्वपूर्ण यौगिक है, जैसे मैंने अभी नाम लिए थे, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, नाभिकीय अम्ल सभी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटक है। जितने भी प्रोटीन आप जो कहते हो हमारी बॉडी के लिए बहुत जरूरी है, कार्बोहाइड्रेट जिसमें आप शर्करा कहते हो कार्बोहाइड्रेट को, है ना, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, है ना, जितनी भी शर्करा है। नाभिकीय अम्ल, नाभिकीय अम्ल क्या होते हैं? सेल पढ़ा था, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस पढ़ा था, न्यूक्लियस अम्ल के अंदर हमने कहा था न्यूक्लिक अम्ल होते हैं, है ना, नाभिक के अंदर केंद्रक, कोशिका का केंद्रक होता है, केंद्र के अंदर हमने कहा था डीएनए आरएनए होते हैं। तो ये न्यूक्लिक अम्ल क्या होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, डीएनए और आरएनए, है ना। ये दो प्रकार देखिए, तो ये डीएनए और आरएनए भी कार्बन के बने होते हैं, इनमें भी कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन होता है, ठीक है। उसके बाद काफी सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटक है। अगर हम एक अंदाजा निकालें तो कार्बन किसी जीव के शुष्क भार का 49% भाग बनाता है। अब 49 तो आपको समझ में आ गया, आधा भाग है ना, लेकिन शुष्क भार समझ नहीं आया। ये शुष्क भार क्या होता है? अगर हम लिविंग थिंग की बात करें, चाहे पौधों की बात करें, चाहे एनिमल्स की बात करें, हम ये कहते हैं कि हमारी बॉडी का 40 से 70% पार्ट जो है उसमें जल होता है। हमारी बॉडी में भी जल बहुत ज्यादा है। अब ये 40 से 70 क्यों लिखा है? क्योंकि सबका अलग-अलग होता है, है ना। जैसे मैं आपको एक फैक्ट बताऊं तो पता नहीं मैंने आपको कभी बताया है नहीं, क्योंकि इतनी क्लासेस लेती हूँ मैं तो मुझे कभी लगता है इलेवेंथ वालों को बताया है या नाइन्थ वालों को बताया है। तो नाइन्थ वालों को पता नहीं मैंने बताया है कि नहीं, कि अगर हम एक एवरेज निकालें तो देखो आप एक कोई भी फ्रूट खाते हो, कोई भी फ्रूट खाते हो तो सारे फ्रूट में पानी की मात्रा अलग-अलग होती है। अगर आप वाटरमेलन लोगे, खरबूजा, तो उसमें पानी बहुत ज़्यादा होता है। उसी जगह अगर आप कोई एप्पल खा रहे हो या आ, कोई और चीज़ खा रहे हो तो पानी की मात्रा थोड़ी उसमें कम रहेगी। तो बेसिकली हम एक एवरेज निकालते हैं इंसानों से लेकर पौधों तक, फ्रूट तक, कि भाई 40 से 70% पानी होता है। अब अगर अभी इस पानी के साथ आप उस हमारा वेट निकालते हो, जैसे कि अभी मैं वेइंग मशीन पे जाऊं और वहां पे अपना वेट तोलूं, तो जितना भी मेरा वेट होगा उसमें ब्लड होगा, पानी होगा, सब कुछ होगा। ऐसे ही पौधे को भी अगर मैं गीला के गीला उखाड़ के, जैसे वो जड़ है वैसा के वैसा उखाड़ के अगर मैं वेइंग मशीन पर डाल दूं पेड़ को, पेड़ या पौधा जो भी जिसका भी वेट आप करना चाहते हैं, तो उसका जो वेट होगा वो नॉर्मल भार होता है। लेकिन उसमें हमें पता है कि सेवेंटी, फोर्टी से 70% तो पानी है, तो हम क्या करते हैं, उसका शुष्क भार निकालते हैं। अब ये शुष्क भार क्या है? ड्राई वेट। किस क्या कहते हैं इसको? ड्राई वेट कहते हैं, शुष्क भार। शुष्क भार क्या होता है? पौधे को निकाल के सुखा दिया जाता है धूप में, जितना मैक्सिमम उसमें से पानी निकल जाए उसको सुखा देते हैं, फिर उसका वेट करते हैं सूखे हुए पौधे का, है ना, तो उसको हम कहते हैं ड्राई वेट। तो ड्राई वेट जो भी बचा है, जैसे मान लो पहले 100 किलो आ रहा था, अब पानी निकलने के बाद 70 किलो आ रहा है, और 70 किलो में का भी 49 मतलब आधा ही मान लो एक तरह से, 70 का भी 50% पार्ट क्या है इसके अंदर? कार्बन है। ऐसे ये कहना चाह रहा है। जीवों के जल के बाद कार्बन की ही सर्वाधिक मात्रा होती है। जल देखो 40 से 70% है, उसके बाद 50% तो हमारा क्या है? कार्बन है।
कार्बन पृथ्वी पर बहुत सारी अवस्थाओं में पाया जाता है। यह अपने मूल रूप से हीरा ग्रेफाइट में पाया जाता है। सबने पढ़ा है हीरा ग्रेफाइट के बारे में, थोड़ा सा और टेंथ में आओगे तब और पढ़ोगे। कार्बन भूमि के अंदर पाया जाता है, जो हीरा है जिसको आप डायमंड कहते हो, और ग्रेफाइट। ग्रेफाइट क्या होता है, एक तो जो आप, अ, मोटरसाइकिल वगैरह कभी इंटरेस्ट हो तो उसमें जो ऑयल डालते हैं ना, उसमें भी ग्रेफाइट होता है। आप जो पेंसिल लिखते हैं, पेंसिल की जो निप होती है, जो ब्लैक कलर का अंदर भरा पड़ा माल होता है पेंसिल के अंदर, वो भी ग्रेफाइट होता है। ये सब कार्बन से बने हुए हैं। जमीन के अंदर कार्बन जब इकट्ठा होता जाता है तो वो अलग-अलग अपने फॉर्म्स बनाता है, जिसमें ग्रेफाइट भी होता है, एक फुलरीन भी होता है जिसके बारे में आप थोड़ा सा टेंथ में पढ़ेंगे, और एक हीरा जो आपको पता है कितना इंपॉर्टेंट है। बताओ, कार्बन काला, हीरा चमकीला, मतलब प्रकृति है ये, नेचुरली बनता है। वैसे आजकल हम आर्टिफिशियल हीरे बनाते हैं, लेकिन नेचुरली कार्बन से बनता है। कार्बन का बहुत, मतलब कार्बन ही है ये, प्योर कार्बन। लेकिन शक्ल देख लो आप, कहाँ कार्बन दिख रहा है। एक तो कहाँ ग्रेफाइट काला, वो ये भी कार्बन से बना हुआ है, ये भी कार्बन से बना हुआ है, लेकिन अंतर देखो, ये प्रकृति है, है ना। इसीलिए हीरा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि बहुत साल लग जाते हैं हीरा बनने में। और चट्टानों में आप जैसा हीरा देखते हो वैसा हीरा नहीं होता। भाई हम कहते हैं ये ऐसा ऐसा शेप जो होता है, ऐसे डायमंड शेप, ये, ये हीरा होता है। ऐसा नहीं होता, हीरा तो पत्थर जैसा निकलता है इस तरह से, उसको घिसाई करके, शेप करके, है ना, उसकी शाइनिंग निकाल के फिर उसको ऐसे फॉर्म में लाया जाता है। पत्थर होता है हीरा, पत्थर जैसा। कभी आपने कोई, अ, देखा हो वीडियो वगैरह, ठीक है, तो उस रूप में भी होता है। यौगिक के रूप में या वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में होता है। ये बात हमें पता है, पॉल्यूशन चैप्टर पढ़ा था कि वायु के अंदर भी 0.03% कार्बन डाइऑक्साइड होती है, तो यहाँ पे भी कार्बन है। विभिन्न प्रकार के खनिजों जैसे कार्बोनेट, चूना जो आप निकालते हो, कार्बोनेट जो आप निकालते हो, है ना, hydrogen carbonate, hydrogen carbonate, hydrogen bicarbonate, थोड़ा केमिस्ट्री के अंदर आप नीचे की तरफ पढ़ के आए होंगे, कार्बोनेट जो होते हैं, है ना, C A C O three, C, S C O three, ठीक है, और कार्बोनेट N A C O three पढ़े हैं इसके बारे में, फॉर्मूले वॉर्मूले बनाए होंगे आपने, अ, नीचे वाले चैप्टर्स के अंदर केमिस्ट्री के। तो भाई ये कार्बोनेट के फॉर्म में जमीन के अंदर पाया जाता है। चूना हम बनाते हैं, मार्बल, भाई कैल्शियम कार्बोनेट, जो मार्बल आप घरों में लगाते हो उसमें भी क्या है भाई, ये रहा कार्बन, कैल्शियम अलग है, ये कार्बन ये रहा, और ऑक्सीजन, कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, तो उसमें भी कार्बन है, हाइड्रोजन कार्बोनेट के रूप में, खनिजों के रूप में, अलग-अलग फॉर्म्स में हमें कार्बन जो है प्रकृति के अंदर मिलता है। जबकि सभी जीव रूप कार्बन आधारित अणु जैसे कि प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, ये हमने देख लिया था, न्यूक्लिक अम्ल, इनमें भी जीवों में के अंदर भी पाया जाता है। ये सब कहाँ है, हमारे अंदर है।
तो इनमें भी पाया जाता है। पौधों के अंदर भी है, पौधों के अंदर भी प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है। कुछ पौधे फैट भी रखते हैं जिससे आप ऑयल निकालते हो, है ना, मूंगफली वगैरह। तो विटामिन, विटामिन के अंदर भी कार्बन होता है। तो कार्बन जीवन का आधार है क्योंकि इन सभी जगहों पे कार्बन हमें मिलता है, ठीक है। बहुत सारे जंतुओं के बाहरी और भीतरी कंकाल भी कार्बोनेट के बने होते हैं, जैसे कि सी के अंदर, समुद्र के अंदर रहने वाले वो जो घोंघे होते हैं, घोंघे समझ गए आप, स्नेल ऐसा जो होता है ना, ऐसा स्नेल होता है ना भाई, आपने वो भी देखा होगा, वो ऐसा गोला रहता है, यहाँ से ऐसा एनिमल निकलता है। सीप देखी होगी आपने, है ना, ऐसी सीप निकलती है रेती के अंदर, अलग-अलग शेप की, ऐसी वाली कोन वाली भी देखी होगी, है ना, ऐसी डिजाइन वाली रेती के अंदर निकलती है जो। ये सब में क्या होते हैं, ये, ये क्या है, इनके अंदर एनिमल्स रहते हैं, ये एनिमल्स है, ये हमने मोलस्का संघ के अंदर पढ़ा था। कुछ याद आ रहा है कि बस इन्वायरमेंट में खो गए हो भाई, मोलस्का वोलस्का भी पढ़े हैं ना हमने आगे वाले चैप्टर्स में। तो मोलस्का के जो सीप थी, घोंघा था, पाइला वगैरह जो हमने पढ़ा था, उनके कवच किसके बने हुए हैं, उनके जो खोल है वो किसके बने हुए हैं, वो कैल्शियम कार्बोनेट के बने हुए हैं। कार्बोनेट मतलब कार्बन, कार्बन है कार्बोनेट के फॉर्मूले में, है ना, अभी दिखाया। तो भाई इन लवणों से बने होते हैं। प्रकाश संश्लेषण, पौधे जो फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं उसमें क्या ले रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड ले रहे हैं, वाटर ले रहे हैं, और क्लोरोफिल की उपस्थिति में क्या बनाते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं। ग्लूकोज क्या होता है भाई, C six H twelve O six, ये रहा कार्बन, जो कार्बोहाइड्रेट का ही एक फॉर्म है, जो अभी हमने पढ़ा कार्बोहाइड्रेट है उसका ही एक फॉर्म होता है ग्लूकोज। स्टार्च बनाते हैं जो बाद में स्टार्च में परिवर्तित हो जाता है ग्लूकोज, पौधों के अंदर स्टार्च के फॉर्म में रहता है। प्रकाश संश्लेषण में सूर्य की उपस्थिति में उन सभी पौधों में होती है जिनमें क्लोरोफिल होता है। इन मूल क्रिया द्वारा कार्बन जीवन के विभिन्न प्रकारों में समाविष्ट होता है। आप वो पौधे खाते हैं तो आप में कार्बन आ जाता है, फिर आप जमीन में मर जाएँगे, सड़ जाएँगे, भाई वही साइकिल तो यही है, जाना और अल्टीमेटली मरना और मिट्टी के अंदर मिल जाना, यही कार, यही चक्र है। सब चक्रों में हमें यही पढ़ना है कि कैसे रिसाइकलिंग होती है। यह प्रक्रिया वायुमंडल में या जल में घुले कार्बन डाइऑक्साइड को ग्लूकोज अणुओं में बदलती है। किसकी बात कर रहा है ये? फोटोसिंथेसिस की, प्रकाश संश्लेषण की बात कर रहा है, है ना। प्रकाश संश्लेषण में क्या होता है, वायुमंडल में से CO2, carbon dioxide, water और क्लोरोफिल लेके ग्लूकोज बनाता है। ये रहा ग्लूकोज का फॉर्मूला लिखा मैंने C six H twelve O six. Formula आपको याद नहीं करना है, आपको बस याद करना है, ये बताने के लिए फॉर्मूला लिखा है कि देखो इसमें भी कार्बन है, ठीक है।
ये ग्लूकोज अणु या तो दूसरे पदार्थों में बदल दिए जाते हैं या दूसरे जैविक रूप से महत्वपूर्ण अणुओं के संश्लेषण के लिए ऊर्जा प्रदान करते हैं। अब ये ग्लूकोज हमेशा ग्लूकोज नहीं रहता। अभी मैंने कहा कि ग्लूकोज बनता है, लेकिन ये ग्लूकोज पौधों में, ये ग्लूकोज पौधों में स्टार्च में बदल जाता है। इसीलिए आपने कहीं पढ़ा होगा कि पौधों का जो खाना है, पौधों का जो संचित भोजन है, वो क्या होता है? स्टार्च होता है। ये लाइन ध्यान रखिए, संचित भोजन। बनता तो ग्लूकोज है फोटोसिंथेसिस से, लेकिन वो परिवर्तित हो जाता है स्टार्च के अंदर। स्टार्च में भी कार्बन है, क्योंकि बना तो इसी से ही है ना। ऐसे ये कह रहा है कि भाई या तो दूसरे पदार्थों में बदल दिए जाते हैं, जैसे यहाँ पे ग्लूकोज को स्टार्च में बदल दिया। जब हम उस पौधे को खाते हैं तो हम इस स्टार्च को पहले वापस ग्लूकोज में बदलते हैं और फिर ग्लाइकोजन में बदल देते हैं। तो हमने हमारा तरीके का कार्बोहाइड्रेट बना लिया, है ना। हमने खाने को डाइजेस्ट किया, डाइजेशन वगैरह होता है ना, डाइजेशन किया, पाचन किया, उससे हमने हमारे तरीके के चीजें बना ली जो हमारे शरीर को चाहिए, इसको तोड़ के। तो या तो दूसरे पदार्थों में बदल दिए जाते हैं या जैविक रूप से महत्वपूर्ण अणुओं के संश्लेषण में काम आ जाते हैं। मान लो ग्लूकोज से और कुछ बना लिया, यही ग्लूकोज से स्टार्च बना लिया, ग्लूकोज से माल्टोज बना लिया। ये सब पढ़ेंगे थोड़ा, आप हायर क्लासेस में जाएंगे कैसे बनता है और ये सब है क्या अल्टीमेटली। ग्लूकोज और स्टार्च से मिलता क्या है? एनर्जी, ऊर्जा मिलती है। एड वगैरह देखे होंगे, है ना, वो सन होता है, वो बच्चे का जो है सारा पानी चूस लेता है, फिर वो कहता है ग्लूकोन डी पिलाओ। ग्लूकोन डी में क्या होता है? ग्लूकोज। तो इससे क्या मिलती है हमें? एनर्जी। आपने वो स्पोर्ट्स पर्सन्स को देखा होगा, खिलाड़ियों को, है ना, जो स्पोर्ट स्पोर्ट्समैन होते हैं, वो दिन भर कुछ ना कुछ पीते रहते हैं। वो क्या पीते रहते हैं? वो कोल्ड ड्रिंक थोड़ी ना पीते हैं, वो ग्लूकोज पीते हैं। उसमें एनर्जी ड्रिंक्स होती है, वो उनमें ग्लूकोज, ग्लूकोज क्योंकि सबसे ज्यादा जल्दी हमें एनर्जी दे पाएगा। कोई चीज हम खाते हैं तो वो पहले पाचित होगी, उसके बाद उससे एनर्जी मिलेगी। ग्लूकोज ऐसा है डायरेक्टली आपके ब्लड के अंदर जाके एनर्जी देने लग जाता है स्पीडली, तो वो ग्लूकोज वगैरह पीते हैं। कोई बीमार होता है जिसकी एनर्जी कम हो जाती है तो उसको जल्दी से शक्कर घोल के या ग्लूकोन नमक शक्कर घोल के पिला देते हैं ना, इलेक्ट्रल पिला देते हैं, ग्लूकोन डी पिला देते हैं गर्मियों के अंदर। जीवित प्राणियों को ऊर्जा प्रदान करने की प्रक्रिया में ग्लूकोज की उपयोग होता है। अभी जस्ट मैंने बताया सारा चीजें कि कैसे ये हमें ऊर्जा दे रहा है, है ना, ऊर्जा देता है हमें। अच्छा, हमारी ऊर्जा किस रूम पे होती है? ये वही कोशिका वाले चैप्टर में, एटीपी, ऊर्जा मुद्रा है हमारी, याद आ रहा है? पुराना भी याद कराती चलती हूँ, वरना पर्यावरण की ठंडी ठंडी हवाओं में खो जाओगे और उधर बायो की कहानियां उलझ जाएंगी। ठीक है, उपयोग किया जाता है। श्वसन की क्रिया द्वारा ग्लूकोज का कार्बन डाइऑक्साइड में बदलने के लिए ऑक्सीजन का प्रयोग होता है और नहीं भी। अब ये क्या दिया है? ये ये दिया है कि ये ऊर्जा ऐसे ही उत्पन्न नहीं हो रही। ये जो ग्लूकोज आता है ना, ये ग्लूकोज, ये ग्लूकोज हमें एनर्जी दे रहा है, ठीक है, पक्की बात, बहुत जल्दी एनर्जी दे रहा है, ये भी पक्की बात। लेकिन इस ग्लूकोज को अपनी एनर्जी निकालने के लिए एक और चीज चाहिए होती है और वो है ऑक्सीजन। कौन चाहिए? ऑक्सीजन चाहिए। अब ये ऑक्सीजन कहाँ से लाओगे? जो ये साँसें ले रहे हो आप, क्या ले रहे हो? ऑक्सीजन। अच्छा, एक फैक्ट जो आपको हमेशा गुमराह करते हैं शुरू में कि हम जब सांस लेते हैं या सांस छोड़ते हैं तो आपने हमेशा से ये सुना होगा कि जब हम सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन लेते हैं और सांस छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। सही बात। लेकिन आप प्योरली ऑक्सीजन या प्योरली कार्बन डाइऑक्साइड कभी नहीं लेते। जब आप सांस लेते हो तो आप हवा अंदर लेते हो और उस हवा में ऑक्सीजन भी होती है और कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है। बस ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा होती है तो हम ऐसे कह देते हैं कि हम ऑक्सीजन लेते हैं, है ना। कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है। भाई आप हवा ले रहे हो ना, हवा में 0.03% क्या है? Carbon dioxide. हम ये थोड़ी कह रहे हैं हम ऑक्सीजन, वो तो हम कह देते हैं, जैसे कि मैंने कहा हम तो हवा अंदर ले रहे हैं, हवा अंदर लेते हैं ना तो 0.03% कार्बन डाइऑक्साइड भी जा रही है और 21% ऑक्सीजन भी जा रही है। पूरी 21% भी नहीं जाती है, 18 के आसपास ही जाती है, तो 21% जा रही होती है। ऐसे ही जब हम छोड़ते हैं तो सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड नहीं छोड़ते, कुछ मात्रा में हम ऑक्सीजन भी बाहर देते हैं, लेकिन ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है इसलिए हम कह देते हैं कि हम कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। ठीक है, ये एक फैक्ट है जो आपको अभी से जान लेना चाहिए। बच्चे क्या शुरू शुरू में हमें बच्चों को ये रटा देते हैं ऐसे ऐसे ऐसे, फिर जब वो बड़े होते हैं तो उनके दिमाग में घंटियाँ बजती है, यार पहले ये पढ़ाया था अब ये पढ़ा रहे हैं, ऐसा चलता है ना कभी कभी। आपको भी कहीं ऐसे यहाँ पे मैं जब पढ़ाती हूँ लगता होगा यार हमको तो ऐसा पढ़ाया गया था बचपन में, लगता है या नहीं लगता? तो वो कुछ कॉन्सेप्ट है जो आपको छोटी क्लासेस में छोटी क्लासेस के हिसाब से पढ़ाए जाते हैं। फिर आप जब यही चीज़ें मेरे से आप पढ़ोगे ना इलेवेंथ में, कोई बायो वायो लेगा, किसी को मेरा जो है <laughs> पढ़ाना अच्छा लगा हो तो बायो वायो लेगा, तो वही आपको लगेगा यार मैम ने नाइन्थ में ऐसे पढ़ाया था, अब मैम ऐसे कह रही है, तो आपको आपकी क्लास के हिसाब से पढ़ा रहे हैं, है ना, इसीलिए। वैसे मैं कोशिश करती हूँ आपके जितने भी कॉन्सेप्ट है, आपने देखा होगा हमने क्लासिफिकेशन को भी बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा, एनसीईआरटी से बहुत अलग पढ़ा, ताकि आपको कभी वो कंफ्यूजन नहीं हो और आगे जाके कभी आप किसी से बायो पढ़ो, मुझसे नहीं पढ़ो किसी और से पढ़ो, तो आपको ये नहीं लगे कि मैम ने तो ये बताया था अब ये ये हो रहा है। वो होता है क्योंकि आपको आपकी क्लास के हिसाब से पढ़ाया जाता है। ठीक है, चलिए, ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड में बदलने के लिए ऑक्सीजन का प्रयोग हो जाता है और नहीं भी। अब ये नहीं भी क्यों कह रहा है भाई? दो तरह के बैक्टीरिया पढ़े थे आपने, याद है आपको? एक तो वो बैक्टीरिया होते हैं या वो जीव होते हैं जो ऑक्सीजन से श्वसन करते हैं, ऑक्सी श्वसन जिसको हम कहते हैं। और दूसरे ऐसे होते हैं जिनको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती, जैसे कुछ बैक्टीरिया है ना, जो चीजों को सड़ाते हैं, दही के अंदर पाए जाने वाले बैक्टीरिया, ये सब क्या है, इनको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है, ये बिना ऑक्सीजन के भी श्वसन कर लेते हैं, रेस्पिरेशन कर लेते हैं, ठीक है। इसलिए यहाँ पे लिखा है नहीं भी, नहीं भी का रीजन उन कुछ गिने चुने जीवाणु बैक्टीरिया के लिए है। यह कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में आपस में चली जाती है और दहन की क्रिया या ईंधन द्वारा खाना पकाने, गर्म करने, यातायात मतलब कि ट्रैफिक है ना, ट्रांसपोर्टेशन उद्योगों में होता है, इसके द्वारा वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रवेश हो जाता है। अब ये तो लेने की बातें हो गई कि कार्बन कहाँ से ले रहे हैं, तो पौधे प्रकाश संश्लेषण से ले रहे हैं, हम पौधों को खा के ले रहे हैं, या जो ये सॉल्ट्स हम खाते हैं उनके थ्रू हमारे अंदर चले जाते हैं। ये तो ये बात हो गई लेने की। अब ये वापस कार्बन डाइऑक्साइड जाएगी कहाँ, कैसे जाती है? तो पहला तो वही, जब हम साँसें छोड़ते हैं तो हम कार्बन डाइऑक्साइड दे देते हैं, निकाल रहे हैं ना अभी, जब हम सांस छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड दे देते हैं, तो एक तो ये चली गई। दूसरा क्या होता है, जो हम चीजें कर रहे हैं, जैसे आप खाना बना रहे हो, कोई चीज जला रहे हो, लकड़ियां जला रहे हो, तो उससे आपको पता है कौन सी गैस निकलती है, चीजों को जलाने पर कौन सी गैस निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड। तो उस फॉर्म में कार्बन डाइऑक्साइड जा रही है, ठीक है। खाना पकाने, गर्म करने, उद्योग जितने भी चल रहे हैं, इंडस्ट्री चल रही है, आपके ये पेट्रोल डीजल से चलने वाले वाहन, इन सब में कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, क्योंकि सब में दहन होता है। दहन का मतलब जलना, ठीक है, आग लगना, जलना। तो ये वापस चली जाती है भाई, एक तो इस तरह से चली गई। वास्तव में जब औद्योगिक क्रांति हुई और मानव के बहुत बड़े पैमाने पर जीवाश्म ईंधन को जलाना शुरू किया, अब जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ी तो उद्योग भी बढ़े, है ना, चीजों की आवश्यकताएँ बढ़ी तो इंडस्ट्रियल एरिया बढ़े, उद्योग मतलब कारखाने, फैक्ट्री, इंडस्ट्रियल एरिया ये बढ़े, तो भाई दहन, उसमें जो भी चीज, देखो कोई भी चीज, आप कागज भी बना रहे हो, आप शक्कर भी बना रहे हो, इन सब में चीज को गर्म करना पड़ता है, चीजों को जलाना पड़ता है, बहुत सारे प्रोसेस होते हैं हर चीज को बनाने के लिए। तो दहन एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कोई भी चीज आप बना रहे हो फैक्ट्री के अंदर तो गर्म तो मैक्सिमम चीजों को करना ही पड़ता है, ठीक है। तो जब भी आप गर्म कर रहे हो मतलब आग जला रहे हो, आग जला रहे हो मतलब कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हो, ठीक है। तो मानव ने बहुत बड़े पैमाने पर जीवाश्म, जीवाश्म ईंधन क्या होते हैं, ये जो पेट्रोल है, ये जो डीजल है, ये जो कोयला है, ये सब जीवाश्म ईंधन होते हैं। जीवाश्म समझते हो, पृथ्वी पे पुराने बहुत सालों पहले, एट्थ क्लास में पढ़े होंगे आप ये, है ना, बहुत साल पहले जीव जंतु जो है पृथ्वी पर जब मर जाते हैं तो नीचे दबते जाते हैं, दबते जाते हैं, दबते जाते हैं। जब वो बहुत दब जाते हैं तो प्रेशर एक तो, और बहुत साल, ऐसा नहीं अभी सौ साल, पचास साल, सौ साल, दो सौ साल के बाद क्या होता है, प्रेशर की वजह से ये जो जंतु है या पौधे हैं ये धीरे धीरे गलने लग जाते हैं और गल के ये पेट्रोल या डीजल की फॉर्म में आ जाते हैं, क्योंकि कार्बन है सब, सब में कार्बन है और यही कार्बन फिर पेट्रोल डीजल कोयला बनता है। फिर हम इसको जमीन से निकालते हैं खुद के माइनिंग से और फिर उसको ईंधन के, तो इनको कहते हैं जीवाश्म। जीवाश्म का मतलब नीचे दब जाने से जो बना हुआ है उसको हम ईंधन, जीवाश्म ईंधन कहते हैं, फॉसिल फ्यूल भी कहते हैं इसको। तब वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा दोगुनी हो जाती है। अच्छा, समुद्र में भी होता है, जमीन नहीं समुद्र के तल पे भी होता है ये, है ना, वहां पे भी होता है। पढ़ा है आपने एट्थ क्लास में इसको। तो भाई क्या होता है, तब ये वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा दुगनी हो जाती है। अब बहुत जल रहा है सब तरफ से कार्बन डाइऑक्साइड, इसीलिए तो हम बोल रहे हैं पॉल्यूशन फैल रहा है, सबको जलाने से कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है। जल की तरह कार्बन की भी विभिन्न भौतिक व जैविक क्रियाओं के द्वारा पुनर्चक्रण होता है और इसी तरह कार्बन का भी क्या चलता रहता है, चक्रण चलता रहता है। ठंडे मौसम में उष्णकटिबंधीय पौधों को गर्म रखने के लिए आवरण बनाने की प्रक्रिया इस अवधारणा का उपयोग किया जाता है। अब बात आ रही है हमारे एक फैक्ट की, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, जिसको हम कहते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट। क्या होता है ये ग्रीन हाउस इफेक्ट? ग्रीन मतलब कि हरा, हाउस इफेक्ट यानी घर, है ना, इफेक्ट का मतलब प्रभाव। अब जब हम ग्रीन हाउस इफेक्ट बोलते हैं तो हमारे मन में वही जो आपने पढ़ा हुआ है, ग्रीन हाउस इफेक्ट तो नुकसानदायक होता है, इससे हमारी पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ रहा है, ऐसे ऐसे पढ़ा है। लेकिन ये शब्द ग्रीन हाउस आया कहाँ से है, पहले हम इसके बारे में देखेंगे। इस प्रकार के आवरण को ग्रीन हाउस कहते हैं। वायुमंडलीय प्रक्रियाओं में भी ग्रीन हाउस होता है। देखो क्या है ग्रीन हाउस, आपको समझाते हैं। जो ठंडे इलाके होते हैं ना, जहाँ पे बोला ठंडे मौसम वाले, वहां पे क्या होता है, दिन हवा, सूरज की रोशनी कम आती है, दिन भर ठंडी रहती है, है ना, बर्फ गिरती रहती है, ठंडा रहता है। बहुत रेयरली दो चार पांच घंटों के लिए सूरज आता है और इतनी भी सूरज की रोशनी नहीं होती, मतलब ठंडा मौसम रहता है, बर्फ नहीं भी जम रही है तो भी ठंडा रहता है। तो इनमें क्या होता है कि पौधे अगर इसी दिन रात इसी ठंड में रहेंगे तो मर जाएंगे। पौधों को काम करने के लिए, अपने शरीर की, उनके अंदर की क्रियाएं करने के लिए भी एक टेम्परेचर चाहिए होता है, फिक्स टेम्परेचर, 25 डिग्री से 35 डिग्री के आसपास। तो अब वहां पे तो माइनस में टेम्परेचर, पौधों का तो हाल बेहाल हो जाएगा। तो वो क्या करते हैं, एक हाउस बनाते हैं, ऐसा ग्लास से बना हुआ। इस ग्लास से बने हुए हाउस में क्या करते हैं, पौधों को उगाया जाता है। ये पौधे उग रहे हैं। ये हाउस जो है ये खुल सकता है, ये दरवाजा ऐसे ऊपर से खुल सकता है। तो जब दिन का समय होता है, सनलाइट आ रही होती है, तो इसको खोल दिया जाता है, तो सनलाइट जो है अच्छे से अंदर आ जाती है।
पौधों को सनलाइट मिलती है, पौधे कर लेते हैं। अब सनलाइट की वजह से ये एरिया गर्म हो रखा है। शाम जब होती है तो आपको पता है शाम को टेम्परेचर कम हो जाता है और ठंडी होने लग जाती है, और वहां पे तो भाई और ठंडी होगी, हमारे यहाँ ही रात को ठंडा हो जाता है तो वहां पे तो और ठंडा हो जाएगा। अब वो क्या करते हैं, शाम होते ही इस गेट को बंद कर देते हैं। ऊपर वाला जो ग्रीन हाउस है ना, टीन ऐसा व्हाइट कलर का ट्रांसपेरेंट सा होता है, ठीक है, उसको बंद कर लेते हैं। अब उसको बंद कर लेते हैं तो क्या होता है भाई, बंद कर लेते हैं तो जो अंदर हीट है, जो ताप है अंदर, सूरज की रोशनी, सूरज की विकिरणें जो आई हुई है, जिसकी वजह से यहाँ पे टेम्परेचर अच्छा खासा है, तो जैसे ही जमीन ठंडी होती है तो ये यहाँ वाली हवाएं भी ठंडा होना शुरू करेंगी। ये कॉन्सेप्ट हमने पहले भी पढ़ा है, है ना, जब हमने बात की थी बादल बनने वाले प्रोसेस की और इसकी, कि ये जमीन ठंडी हुई, लैंड ठंडी होना शुरू हो गई जमीन, तो यहाँ की चीजें भी ठंडी होना शुरू होगी। अब ये गर्म हवा जो है ये बाहर निकलना चाहिए। आपको पता है हवा जब गर्म होती है तो वो ऊपर जाना चाहती है। अब यहाँ की जो गर्म विकिरण है वो बाहर जाना चाहती है, लेकिन बाहर नहीं जा पाएगी क्योंकि हमने वो शेड है वो बंद कर दिया है। अब ये शेड बंद कर दिया है तो विकिरणें बाहर नहीं जा पाती और यहाँ का टेम्परेचर नॉर्मल रहता है, मतलब बाहर के कंपैरिजन में 10-15 डिग्री कम ही रहता है। जैसे मान लो बाहर माइनस बीस है टेम्परेचर, तो यहाँ पे 10 डिग्री के आसपास है, तो पौधों को गर्माहट सी फील होती है। ये कुछ ऐसा ही है कि एक आप रूम के अंदर बंद हो आपको कम ठंड लगती है, लेकिन आप अभी बाहर जाओ खुले में ठंड लगेगी लगेगी ना, तो वैसे ही हम यहाँ पे टेम्परेचर मेंटेन करके चल रहे हैं। इसको कहते हैं ग्रीन हाउस। अब ये तो अच्छा है इनके लिए, हमारी पृथ्वी पे भी ऐसा ही ग्रीन हाउस पाया जाता है जब वो अच्छे तरीके से काम करता है। हमारी पृथ्वी पे क्या होता है, जो सूरज की रोशनी है वो दिन में आती है पृथ्वी पे, पृथ्वी को गर्म कर देती है। अब रात होती है ना, तब हमारा जो वायुमंडल है उसमें आपको पता है समताप मंडल होता है, एसएसटी पढ़े होंगे, ओजोन मंडल होता है, तो हमारे भी वायु के बहुत सारे घेरे हैं ऐसे। दिन में तो वायु अंदर किरणें आती है सूरज की और पृथ्वी को गर्म कर देती है। रात को क्या पृथ्वी ठंडा होना शुरू करती है, लेकिन अगर ठंडा होना शुरू करती है तो इस हिसाब से तो पृथ्वी बहुत ठंडी हो जानी चाहिए, क्योंकि अगर आप फील करोगे, आप नीचे रहते हो या किसी हाइट पे जाते हो तो वहाँ ठंडापन ज्यादा होता है। अब रात के समय क्या होता है, ये सूरज दिन भर जिस हीट को गर्म किया हुआ है, यहाँ विकिरणें जाना चाहती है लेकिन ये इनको जाने नहीं देते और पृथ्वी का टेम्परेचर मेंटेन रखते हैं। पृथ्वी एकदम ठंडी नहीं हो जाती, वरना तो अगर ये विकिरणें सारी बाहर निकल जाए ना तो हमारी पृथ्वी में भी सब जगह पे, पूरी दुनिया में, वहां जो ठंडा है वहां तो है ही, पूरी दुनिया में टेम्परेचर माइनस पे चला जाएगा। लेकिन ये मेंटेन करके चलती है ताकि दिन में जो टेम्परेचर था उससे रात में थोड़ा ठंडा हो जाता है, ज्यादा ठंडा नहीं होता।
आपको गर्मियों में लगता भी होगा, है ना, गर्मियों में दिन में एकदम गर्म रहता है, रात को भी गर्मी रहती है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ठंडा ही हो गया, है ना टेम्परेचर। तो ये विकिरणें कब तक, जब तक ये जो गैसेस हैं वो एक लिमिट तक काम करती है, अच्छी तरह से काम कर रही थी, नुकसानदायक नहीं होती है। इसमें कार्बन डाइऑक्साइड भी है, इसमें ओजोन भी है। अब क्या हुआ कि हमने पॉल्यूशन किया बहुत ज्यादा, पढ़ा हमने। अब इस पॉल्यूशन की वजह से क्या हो रहा है, हमें एक नुकसान हो रखा है। हमारी पृथ्वी पे जो ये लेयर्स थी, ये लेयर्स थी जो हमें फायदा पहुंचा रही थी, अब इन लेयर्स में CO2 की मात्रा बहुत बढ़ गई है, ज्यादा मोटी हो गई है ये लेयर। इसमें कौन है, CO2 है, मीथेन है, ये मीथेन का फॉर्मूला है, सल्फर डाइऑक्साइड है, मेनली तो ये दोनों ही है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी आप पढ़े होंगे, क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस है। अब ये लेयर बहुत मोटी कर दी। अब दिन में तो क्या होती है, ये लेयर दबा दब दबा दब खुद भी अवशोषित करती है सूर्य की किरणों को, अंदर भी जाने देती है, और ये खुद अवशोषित करके भी उनको भी उत्सर्जित कर देती है पृथ्वी की तरफ। जब ये अवशोषित करती है किरणों को तो इनको एनर्जी मिलती है, फिर ये एनर्जी को बाहर फेंकती है, तो नीचे की तरफ फेंकती है, तो खुद भी उत्सर्जित कर रही है तापमान को, विकिरणों को, और सन से भी आ रही है। अब रात में क्या हो रहा था, जहां मैं कह रही थी कि किरणें जो है कुछ तो चली जाती है बाहर, कुछ नहीं जा पाती। अब यहाँ पे क्या है, किसी को भी नहीं जाने दे रही है, पूरा रोक दिया इसने, पूरा रोक रखा है। यहाँ पे क्या हो रहा था, नॉर्मली नॉर्मली क्या हो रहा था, कुछ किरणों को तो जाने दे रही थी, कुछ को रोक रही थी ताकि टेम्परेचर सही रहे। अब ये कुछ ज्यादा ही मोटी हो गई है, अब कोई भी किरण बाहर नहीं जा पा रही, कोई भी नहीं जा पा रही। अब कोई भी बाहर नहीं जा पा रही तो पृथ्वी का टेम्परेचर जो है वो बढ़े जा रहा है। दिन में भी, दिन में भी देखो दोनों क्रियाएं होती है, ऐसा नहीं है कि सूर्य की किरणें आ रही है तो आ ही रही है, सूर्य की किरणें टकराती है वापस भी चली जाती है, कुछ अंदर चली जाती है, कुछ वापस टकरा के चली जाती है। अब इन्होंने तो क्या पूरा ब्लॉक कर दिया, ये सिर्फ आने दे रही है, जाने दे ही नहीं रही। अब जाने नहीं दे रही, दिन के समय भी नहीं जाने दे रही, रात के समय भी नहीं जाने दे रही, तो टेम्परेचर बहुत बढ़ा हुआ है पृथ्वी का, और उसी के लिए हम उसको कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग। समझे आप बात को कि नॉर्मली भी हमारे पास ग्रीन हाउस काम करता है पृथ्वी पे, लेकिन वो दोनों तरीके से काम करता है, वो सूरज की किरणों को आने भी देता है और कुछ को टकरा के वापस भी भेज देता है, दिन और रात दोनों में। यहाँ पे क्या हो रहा है, दिन में ये सिर्फ आने दे रहा है, जाने दे ही नहीं रहा, रात में भी जाने नहीं दे रहा, तो पृथ्वी का टेम्परेचर तो बढ़ेगा ही। इसीलिए आजकल आप देखते हो कि गर्मियों के दिनों में 55 डिग्री तक टेम्परेचर हो जाता है, जहाँ पे केवल 35 डिग्री की गर्मी पड़ा करती थी। और रात में भी लू चलती है, ऐसा लगता ही नहीं है कि रात हुई है, कुछ ठंडक मिली है पृथ्वी को। ये सब क्या है, ग्लोबल वार्मिंग है। ठीक है, कुछ गैसें पृथ्वी से ऊष्मा को पृथ्वी के वायुमंडल के बाहर जाने से रोकती है। वायुमंडल में विद्यमान इस प्रकार की गैसें वृद्धि संसार के औसत तापमान को बढ़ा सकती है। इसके प्रभाव को ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं। ये परिभाषा हो गई, टेम्परेचर बढ़ रहा है इसकी वजह से। अब ये गैसेस कौन कौन सी है? ये है CO2, नाम पूछ सकते हैं आपसे, मीथेन, सल्फर डाइऑक्साइड, ये सारी गैसेस हैं। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड भी है इसमें। वायुमंडल में विद्यमान कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि आ गया। कार्बन डाइऑक्साइड की लेयर मोटी होती जा रही है, है ना। ये जो मैंने लेयर बनाई, कहा ना, कार्बन डाइऑक्साइड की लेयर है। कार्बन डाइऑक्साइड की लेयर में वृद्धि हो रही है और वायुमंडल में उष्मा की वृद्धि हो रही है। उष्मा मतलब वही हीट, तापमान बढ़ता जा रहा है। इस प्रकार के कारणों द्वारा वैश्विक उष्मीकरण, जो मैंने आपसे कहा ग्लोबल वार्मिंग, उसको हिंदी में क्या कहते हैं? वैश्विक उष्मीकरण। पूरे संसार का तापमान जो है, गर्मी बहुत पड़ने लग गई है आजकल, पहले इतनी गर्मी नहीं रहा करती थी। आप भी, आपके भी दादा वगैरह कहते होंगे भाई हमारे जमाने में बहुत ठंडक रहा, क्योंकि पेड़ पौधे काट, उसके बहुत सारे रीजंस हैं। पेड़ पौधे काट दिए, जो कि पेड़ पौधे क्या करते थे, पेड़ पौधे तो CO2 ले लेते हैं, तो CO2 कम रहती थी। पेड़ पौधे तो आपने काट दिए, CO2 को निकाले जा रहे हो, दहन कर रहे हो, है ना, वाहन चला रहे हो, व्हीकल्स चला रहे हो, तो CO2 इधर तो बढ़ा रहे हो, और जो कम कर रहे थे यानी कि पौधे CO2 को लेके फोटोसिंथेसिस कर रहे थे, उनको काटते जा रहे हो, तो CO2 की वजह से हमारा जो पृथ्वी का टेम्परेचर है वो बढ़ता जा रहा है। अब यह है कार्बन चक्र। देखो क्या है कार्बन चक्र, एक बार और रिवाइज हो जाएगा साथ में। ये पौधे हैं, ये प्रकाश संश्लेषण कर रहे हैं, फोटोसिंथेसिस लिख सकते हो आप हिंदी में, प्रकाश संश्लेषण, यहाँ पे फोटोसिंथेसिस को प्रकाश संश्लेषण, ठीक है। पौधों ने लिया, अपना खाना वाना बना लिया जो भी इनको चाहिए था। फिर इन पौधों को कौन खाएगा? एनिमल खाएंगे, भेड़ बकरी ने खा लिया। फिर एनिमल क्या करते हैं, आपसे कहा था मैंने श्वसन करते हैं, है ना। श्वसन में क्या होती है, ऑक्सीजन काम में आती है, और श्वसन में ऑक्सीजन काम में आती है, लेकिन एक चीज निकलती भी है। जब हम श्वसन मतलब वही सांस लेते हैं तो क्या निकालते हैं, CO2 निकालते हैं। तो ये CO2 कहाँ चली जाती है, वायुमंडल में चली जाती है। इधर जब एनिमल और प्लांट डेड हो जाते हैं, मर जाते हैं, तो वो सारी कार्बन किस में मिल जाएगी, मिट्टी में। धीरे धीरे पौधा सड़ जाएगा, एनिमल सड़ जाएगा, सब कुछ सड़ जाएगा और कार्बन मिट्टी के अंदर मिल जाएगा, चाहे वो कंकाल रूप में हो। कंकाल भी सड़ेगा तो भी अल्टीमेटली उसकी जो सेल्स हैं, कोशिकाएं हैं, कुछ कोशिकाओं के अंदर जो ग्लूकोज, कार्बोहाइड्रेट, जो मैंने आपसे कहा प्रोटीन, सब सड़ेंगे। और सब किससे बने हुए हैं, सब कार्बन से बने हुए हैं, तो सब टूट टूट के कार्बन ही बनाएंगे, तो कार्बन बन जाता है। फिर इस कार्बन को, वही मैंने आपसे कहा क्या बन जाते हैं इससे, जब बहुत सालों में ये जीव जंतु पेड़ पौधे बहुत जमीन में चले जाते हैं तो एक चीज बन जाती है जिसको हमने नाम कहा जीवाश्म ईंधन।
है ना, जीवाश्म ईंधन आ जाता है, फॉसिल फ्यूल इसको हम इंग्लिश में कहते हैं, फॉसिल फ्यूल, कोयला, पेट्रोल, यही इनके मरने से ही बनता है। ये देखो ब्लैक ब्लैक जो दे रखा है, इनके सड़ने से, इनके मरने से बहुत सालों में बनता है, ऐसे नहीं आज गाड़ा कल बन गया, बहुत साल लगते हैं। फिर हम उसको काम में ले लेते हैं, फैक्ट्री में, व्हीकल चलाने में, और उससे जो गैस निकलती है, कौन सी गैस, तो एक ही निकलेगी जलने से, वो है कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड वापस वायुमंडल में चली जाएगी। तो इस तरह से आप ये ड्रॉ कर सकते हैं, है ना, पेड़ वेड़ बना के इस तरह से। तो इस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड का क्या चलता रहता है, चक्र चलता रहता है। अब ये कार्बन डाइऑक्साइड क्या कर रहे हैं हम, छोड़े तो जा रहे हैं, इधर से जो है मर रहे हैं जी, उससे जा रही है, जलने से जा रही है, रेस्पिरेशन कर रहे हो आप, श्वसन कर रहे हो, उससे जा रही है। लेकिन हम पेड़ को भी काटते जा रहे हैं। पेड़ क्या करते थे, इसी कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करके प्रकाश संश्लेषण करते थे। अब आपने वो पेड़ तो काट दिए हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड तो यूज हो नहीं रही। अल्टीमेटली क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ रही है, जिससे कि पृथ्वी के चारों ओर क्या बन जा रही है, एक लेयर बन जा रही है, जो सूर्य की किरणों को सिर्फ अंदर आने दे रही है, बाहर नहीं जाने दे रही या कम मात्रा में जाने दे रही है, जिससे कि पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ रहा है। और इस प्रभाव को हम क्या कहते हैं, ग्रीन हाउस प्रभाव। और ये ग्रीन हाउस शब्द कहाँ से आया है, ये ग्रीन हाउस शब्द इस वाली चीज से आया है, जो शीतोष्ण यानी ठंडे जो प्रदेश हैं, ठंडे कंट्रीज है, वहां पे ये यूज किया जाता है। लेकिन ऐसे ही हालात हमारे पृथ्वी के हो रहे हैं, और वो भी गलत तरीके से, नुकसानदायक। ये तो फायदेमंद है, पौधों को टेम्परेचर मेंटेन कर रहा है, हमारे लिए भी फायदेमंद था, हमारी पृथ्वी में भी होता था, ये हो रहा है, लेकिन CO2 की वजह से ये बहुत ज्यादा गलत तरीके से हो रहा है, है ना, आने दे रही है, जाने नहीं दे रही। तो ये था आज का हमारा लेक्चर, और काफी इंटरेस्टिंग लगा हो आपको, ऐसा मेरा मानना है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट कहानी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।